नमस्कार दोस्तों, Taliban सरकार आने के बाद भारत सरकार ने Afghanistan से सारे रिश्ते खत्म कर लिए हैं, बट ऐसा हमेशा से नहीं था। हमारे भारत ने Afghanistan के लिए बहुत ही बड़े बड़े इंफ्रास्ट्रक्चर बनाए जो आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। वीडियो को पूरा एंड तक देखना, अच्छा लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर लेना। कोई भी क्वेश्चन और क्वेरीज पूछना हो तो आप हमें Instagram पर कांटेक्ट कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। भारत सरकार द्वारा जो सबसे बड़ा प्रोजेक्ट जो Afghanistan में बनाए गए हैं जिसका नाम है Salma DAM प्रोजेक्ट। Afghanistan की सबसे बड़ी डैम के रूप में बनाया गया यह Salma dam Afghan India friendship dam के नाम से भी जाना जाता है, जिसे 4 जून 2016 को प्राइम मिनिस्टर मोदी द्वारा अफगान प्रेसिडेंट अशरफ गानी की मौजूदगी में किया गया था। डिटेल में अगर इस प्रोजेक्ट पर डिस्कस करूं तो हेरात के चेस्ते शरीफ डिस्ट्रिक्ट में बनाया गया यह प्रोजेक्ट इरिगेशन और इलेक्ट्रिसिटी पूर्ति करने के लिए एक बहुत ही शानदार प्रोजेक्ट। इस डैम में तकरीबन 640 मिलियन cubic मीटर पानी को स्टोर करके रख सकता है, इसे इरिगेशन और ड्रिंकिंग वाटर के रूप में इसे यूज कर सकता है। इतना ही नहीं, यह प्रोजेक्ट Afghanistan की one of the biggest infrastructure project है जो भारत सरकार द्वारा बनाया गया, जिसकी लागत तकरीबन 290 मिलियन यूएस डॉलर है। इसकी कंस्ट्रक्शन 1976 में शुरू की गई थी और 2016 में बनाकर पूरा किया गया। नेक्स्ट प्रोजेक्ट है Afghanistan parliament house building project. New parliament building जिसे तकरीबन 100 एकड़ में काबुल में बनाया गया है। बेसिकली यह पार्लियामेंट बिल्डिंग भारत सरकार द्वारा फ्रेंडशिप के तौर पे बनाया गया है। जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में कहा था कि Afghanistan India का रिलेशन Taliban आने से पहले बहुत ही अच्छी थी और इसीलिए इसे फ्रेंडशिप के तौर पर 130 करोड़ भारतीय की तरफ से इसे गिफ्ट के तौर पर प्रधानमंत्री ने इसे 2015 में अशरफ गानी की अगुवाई में से इनॉग्रेट किया गया था। इस प्रोजेक्ट को भारत सरकार ने 2007 में फ्रेंडशिप के तौर पर शुरू किया गया था, जिसे 2011 में बनाकर पूरा किया जाना था, बट पूरा नहीं हो सका और फाइनली 2015 में इसे बनाकर प्रधानमंत्री मोदी द्वारा इसे इनॉग्रेट किया गया। वहीं डिटेल में इस पर बात करूं तो इसे मुगल आर्किटेक्ट के रूप में एशिया की लार्जेस्ट डोम के रूप में इसे खूबसूरत बिल्डिंग को बनाया गया है, जिसकी कॉस्ट तकरीबन 1000 करोड़ है। नेक्स्ट प्रोजेक्ट है Zerang delaram road project. Bharat सरकार द्वारा बनाया गया प्रोजेक्ट जनवरी बाईस दो हज़ार नौ को बनाकर अफगान गवर्नमेंट को सौंप दिया गया था, जिसकी लेंथ तकरीबन 218 किलोमीटर है। यह प्रोजेक्ट डेलाराम डिस्ट्रिक्ट से लेकर ईरान बॉर्डर तक बनाया गया, जो 2005 में शुरू किया गया था, जिसे 2009 में बनाकर पूरा किया गया। दो लेन के रूप में बनाया गया है, जो कि Afghanistan के लिए एक महत्वपूर्ण प्रोजेक्ट है। नेक्स्ट प्रोजेक्ट है काबुल स्टोर रिस्टोरेशन प्रोजेक्ट। भारत सरकार के सहयोग से स्टोर पैलेस को फिर से अपने भव्यता से अधिक सुंदर किया गया है, जिसकी देखरेख आगा खान ट्रस्ट द्वारा की गई है, जिसे 2016 में पूरी तरह से बनाकर पूरा किया। नेक्स्ट प्रोजेक्ट है Kandahar international cricket stadium project. 45 एकड़ की जमीन पर बनाया गया cricket stadium Afghanistan cricket board द्वारा 2012 में इसकी कंस्ट्रक्शन को शुरू किया गया था, जिसमें भारत सरकार द्वारा 2014 को तकरीबन 1 मिलियन यूएस डॉलर दिया गया था, जिसके तहत इस इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम को बनाया जाना। अभी तक फिलहाल 70% का वर्क पूरा हो गया है। एक बार यह बन जाने के बाद Afghanistan की सबसे बड़ी क्रिकेट स्टेडियम के तौर पे इसे देखा जाएगा।
ऐसे में देखना जरूरी होगा कि ये कब तक बनकर तैयार होता है। नेक्स्ट प्रोजेक्ट है Indira Gandhi children hospital project. 150 bed वाली यह काबुल की सबसे बड़ी हॉस्पिटल भारत सरकार द्वारा ही इसे बनाया गया था, जिसे इंदिरा गांधी द्वारा 1969 को इसे इनॉग्रेट किया गया था। माना जाता है कि हॉस्पिटल Afghanistan की one of the biggest children hospital है, जहां मेडिकल इंस्टीट्यूट के साथ साथ सभी तरह के टेक्नोलॉजी उपलब्ध हैं। बट आज यह हॉस्पिटल लैक ऑफ फैसिलिटीज और फंड के वजह से बर्बादी की कगार पर है। ऐसे में देखना होगा कि इसके लिए आगे गवर्नमेंट क्या करती है। नेक्स्ट प्रोजेक्ट है Afghanistan national agricultural science and technology university project. Bharat सरकार द्वारा बनाया गया यूनिवर्सिटी Afghanistan के लिए साइंस एंड टेक्नोलॉजी के लिए एक महत्वपूर्ण यूनिवर्सिटी है, जहां अफगान के लोग पढ़ सकते हैं, साइंस एंड टेक्नोलॉजी में अपने देश को, दुनिया को आगे बढ़ा सकते हैं। इसके अलावा भी Chabahar port, Habiba high school, air freight corridor जैसे 116 प्रोजेक्ट्स बनाए गए हैं, जिसमें education, health, agriculture, irrigation, hydro plant, sports infrastructure, administrative building इत्यादि शामिल हैं। ऐसे में आप इसके बारे में क्या सोचते हैं हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। फिलहाल आज का वीडियो यहीं पे एंड होता है। अभी तक वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लें। ऐसे ही वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। कोई भी क्वेश्चन और क्वेरीज के लिए आप हमें Instagram पर कांटेक्ट कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।